Hi guys, आज मैं एक्सप्लेन करूंगी एक मूवी जिसका नाम है Wonderland, जहां लोग मरने के बाद भी हम उनसे जुड़े रहते हैं। अब ये कैसे होता है वो आगे हम जानेंगे। तो मूवी के स्टार्टिंग में हमें एक लड़की को दिखाया जाता है जिसका नाम बेली था। वो उसके मॉम और बच्ची के साथ korea में रहती थी। वो उसकी बेटी की अच्छी दोस्त बनना चाहती थी, लेकिन कभी बन नहीं पाई। और वो ये भी बोलती है वो फिर से कोशिश करना चाहती है। सीन शिफ्ट होता है एयरपोर्ट में। बेली वहाँ बैठी हुई थी। वहाँ एक लड़का भी बैठा था जिसका नाम संगजुन था। वो बेली से पूछता है तुम कहाँ जा रही हो? तब बेली बताती है वो एक आर्कियोलॉजिस्ट है और वो काम की वजह से जा रही है। तब वो लड़का बोलता है ये तो बहुत ही कूल जॉब है। तब बेली बताती है उसकी बेटी भी उसकी तरह आर्कियोलॉजिस्ट बनना चाहती है। तब वो पूछता है आप कितने दिनों के लिए जा रहे हैं? तब वो बताती है तीन महीने के लिए, और उसने उसकी बेटी के लिए सब कुछ अरेंज कर चुकी है। तभी उसका फ्लाइट का अनाउंसमेंट होता है और वो चली जाती है। अगली तरफ बैली के मॉम को दिखाया जाता है। बैली उन्हें कॉल करती है और उसकी बेटी को बुलाने के लिए बोलती है और बाद में वो लोग बातें करते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें एक रॉकेट को दिखाया जाता है। उसके अंदर एक लड़का था जिसका नाम तैजू था। वो अपने गर्लफ्रेंड को कॉल करता है और सुबह उठाता है। चोंगिन एक एयर होस्टेस थी। वो फ्लाइट के लिए रेडी होती है। वो बहुत कुछ भूल जाती है, लेकिन ताइजू उसे याद दिला देता है। वो एयरपोर्ट पहुंचती है। वहाँ एक लड़का उसे मूवी के लिए अप्रोच करता है। तभी चोंगिन उसके बॉयफ्रेंड को कॉल करती है और पूछती है। वो लड़का फिर बाद में खुद ही मना कर देता है। ताइजू चोंगिन को स्क्रीन के थ्रू एंटरटेन करता है। वो उसके लिए गाना गाता है। चोंगिन गाना सुनते सुनते फील करती है कि वो उसके साथ ही बैठी है। अगली तरफ हम हैरी और योंगसिक को देखते हैं। वो लोग एक ग्रैंडमा के घर में जाते हैं। वो लोग उनको एक डिवाइस देते हैं जिसमें वो उनके पोते के साथ बात कर पाती है। असल में हैरी और योंगसिक Wonderland एजेंसी के फाउंडर थे। उनका काम था कि जो जो पर्सन इस दुनिया में नहीं रहे या कोमा में है, उनकी करीबी के लिए ये सर्विस प्रोवाइड करते हैं, जिससे वो लोग ए आई की मदद से स्क्रीन के थ्रू उनसे बातें कर सकते हैं। अगली तरफ हम बैली की बेटी बेजिया को देखते हैं। वो स्कूल में परफॉर्म कर रही थी और बैली उसे देख रही थी। नेक्स्ट डे बेली उसकी बेटी के साथ बात कर रही थी। तभी उसे देखते हैं वो जाती है, लेकिन तभी उसे पास्ट की कुछ बातें याद आते हैं। बैली काम को छोड़ के फिर से उसकी बेटी को कॉल करती है और सॉरी बोलती है। रात को उसे नींद नहीं आ रही थी, तब वो बाहर जाके बैठती है। तभी उसे संगजुन कॉल करता है। बैली उसे बताती है उसे नींद नहीं आ रही है और वो खुद को अलग रूप में इमेजिन करती है, जैसे कि वो एक सपने का हिस्सा हो। तभी संगजुन बोलता है ये सब एक सपना ही तो है। दूसरी तरफ चोंगिन जल्दी से हॉस्पिटल पहुंचती है और वो वहां देखती है ताइजू कोमा से बाहर निकल गया था।
चोंगिन ये देख के बहुत ही खुश हो जाती है। डॉक्टर उसे बताते हैं ये कोई चमत्कार से कम नहीं, लेकिन ताइजू खुद पे शक करेगा और डेली लाइफ में स्ट्रगल करेगा, पर उसे उसके हर कदम में हौसला बढ़ाना है। चोंगिन और ताइजू घर आते हैं। खाना खाते वक्त ताइजू बताता है खाना बहुत ही बुरा है, लेकिन उसे बहुत खाने का मन कर रहा है। रात को वो लोग अपने पुराने वीडियोस देखते हैं। चोंगिन बोलती है अभी तुम ठीक हो जाओगे तो हम लोग बहुत सारी ट्रिप में जाएंगे। सुबह ताइजू चोंगिन को उठाता है। चोंगिन चौंक जाती है, लेकिन वो उसे हग करती है। अगली तरफ हायरी और योंगशिक एक पेशेंट के वहाँ जाते हैं। वो आदमी मरने ही वाला था, इसलिए वो सर्विस ऑन करना चाहता है। बाद में योंगसिक जब फोटोज़ चेक कर रहा था तब उन फोटोज़ में अपने मॉम को देख पाता है। वो शौक था, हायरी को मजाक लगता है, पर वो सच था। योंगसिक फिर उसके भाई को कॉल करता है और बताता है उसको उसके डैड मिल गए हैं। बाद में हारी जब पूछती है तब वो बताता है कि वो मेरे डैड नहीं है क्योंकि उनका ब्लड ग्रुप सेम नहीं है। तब हैरी बताती है तुम लोगों के डैड अलग भी तो हो सकते हैं ना। योंगसिक रुक जाता है क्योंकि उसके दिमाग में ये बात आई ही नहीं थी। रेस्टोरेंट में हारी बोलती है तुम उनसे पूछ लो, लेकिन वो रेडी नहीं था। बाद में जब वो लोग खाना ऑर्डर दे रहे थे तब वहाँ वही ओल्ड लेडी थी जिन्होंने अपने पोती के लिए सर्विस लिया था। वो लोग देखते हैं उन्होंने बहुत कुछ खरीद लिया था, नई कार भी ली थी। हैरी और योंगसिक को ये सब कुछ अच्छा नहीं लगता। नेक्स्ट सीन में योंगसिक उन आदमी से मिलने गए थे, लेकिन तब तक वो जिंदा नहीं थे। अगली तरफ बैली की बेटी सो रही थी। बैली की मॉम उनसे बात करती है। बैली बोलती है मैं जब आऊँगी तब आपके लिए स्कार्फ लेके आऊँगी। तभी उनको कुछ अच्छा नहीं लगता और वो फ़ोन काट देती है। सुबह वो हैरी को कॉल करके सर्विस कैंसिल करने के लिए बोलती है क्योंकि उन्हें ये सब ठीक नहीं लग रहा था। असल में बैली मर चुकी थी और ये बात उन्होंने अपनी पोती को नहीं बताया था। नेक्स्ट सीन में हम बैली को देखते हैं, वो घूम रही थी। तभी पीछे से संगवुन आके उसे बुलाता है और वो लोग फिर लंच करते हैं। तभी संगजुन को कोई बुलाता है। हम देखते हैं कि हारी उसे बुला रही थी। वो उसे बताती है कि बैली की मॉम इस महीने के एंड में सर्विस बंद करने वाली है। अगली तरफ हम चोंगिन को देखते हैं, वो सो रही थी। उसे कोई कॉल करता है और बताता है कि ताइजू उसे मिलने आया था और वो जॉब मांग रहा है। तब चोंगिन बोलती है वो बिल्कुल ठीक है और वो तुमसे मिलने गया होगा। बाद में वो ताइजू को कॉल करती है पर वो कॉल नहीं उठाता। चोंगिन की तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, वो दवाई ढूंढती है पर वो नहीं मिलता। तब वो सर्विस से ताइजू को कॉल करती है और दवाई के बारे में पूछती है, फिर वो बता देता है। रात को वो बाहर आवाज़ सुन के उठ जाती है। बाहर जाके वो देखती है पार्टी चल रही थी। वो ताइजू को बुलाती है। वो बताता है कि वो एक कलीग से मिलने गया था और उसने एक जॉब भी ढूंढ लिया है।
तब चोंगिन पूछती है ये सब कौन है, तब वो बताता है कि ये सब अच्छे लोग हैं और वो इनसे पार्क में मिला था। चोंगिन बाद में बाहर कुछ सामान लेने गई थी। वो फिर स्पेस वाले टैजू को कॉल करती है और पूछती है तुम कहाँ हो, जल्दी आ जाओ, अगर आ सकता तो कब का आ जाता, तुम थोड़ा वेट करो, और उसे घर जाने के लिए बोलता है। नेक्स्ट सीन में हम बैजिया को देखते हैं। वो बैली से बात कर रही थी। वो पूछती है आप कब आओगे, तब बैली बोलती है मुझे ट्री ऑफ लाइफ मिल जाए फिर मैं जल्दी आ जाऊंगी। तभी उसकी ग्रैंडमा फ़ोन रख के खाना खाने के लिए बोलती है, लेकिन वो नहीं मानती और मम्मी के पास जाना चाहती है। ग्रैंडमा बोलते हैं वो बिज़ी है, वो तुमसे बात नहीं कर सकते, लेकिन बैजिया नहीं मानती और वहाँ से चली जाती है। बाद में बैली उसके मॉम को कॉल करती है। उसकी मॉम बोलती है वो लोग वहाँ से जा रहे हैं क्योंकि उनका वहाँ कोई नहीं है। तब बैली बोलती है मैं जल्दी आ जाऊँगी। उसकी मॉम रोते हुए बोलती है तुम कभी नहीं आ सकते। अगली तरफ चोंगिन डॉक्टर के पास जाता है और बताता है तेजू रात को निकल जाता है, खोया रहता है, वो पूरा ही बदल गया है। तब डॉक्टर बोलते हैं वो अभी अभी कोमा से उठा है, ठीक हो जाएगा। अगले दिन वो एयरपोर्ट के लिए रेडी होकर निकल जाती है, लेकिन जब वो बाहर जाके देखती है उसने फ़ोन नहीं लिया था। दूसरी तरफ उसके फ़ोन में एक कॉल आ रहा था। ताइजू उसे उठाने ही वाला था, तभी चोंगिन आके फ़ोन छीन लेती है और उससे बोलती है तुम मेरे फ़ोन चेक कर रहे थे। तेजू उसे बोलता है क्या तुम मुझसे कुछ छुपा रही हो। तब चोंगिन बोलती है तुमने मुझे हर्ट किया है, और वो वहाँ से चली जाती है। चोंगिन बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड थी। वो बार्स वगैरह में जाना स्टार्ट करती है, फिर भी वो खुश नहीं थी। रात को जब वो घर आती है तब देखती है उसके अपार्टमेंट पे आग लग गई थी। वो सी सी टी वी कैमरा में देखती है, वहाँ खड़ी एक औरत उसे बोलती है ताइजू के निकलते ही वहाँ आग लग गई, ये अजीब नहीं है। तब चोंगिन बोलती है एक्सीडेंट होते रहते हैं। फिर से वो पूछती है तुम ताइजू को बहुत अच्छे से जानती हो ना, वो पहले से बहुत ज़्यादा बदल गया है ना। चोंगिन बोलती है नहीं तो। रात में चोंगिन ताइजू को बोलती है तुम्हें ध्यान रखना चाहिए था। ताइजू बोलता है मैंने आग नहीं लगाई। अगली तरफ हारी उन ग्रैंडमा के पोते को कॉल करती है और उसे बताती है कि उसके दादी इस दुनिया में नहीं रहे। नेक्स्ट सीन में हम बैली की मॉम और उसकी बेटी को देखते हैं। वो लोग एयरपोर्ट पहुंचते हैं। वो लोग जब चेक इन करने वाले थे तभी वहाँ उसकी पोती नहीं थी। वो बहुत ढूंढती है, तभी बैली उसे कॉल करती है और सब कुछ सुनने के बाद परेशान हो जाती है। तभी उसी वक्त उनका सर्विस डिस्कनेक्ट हो जाता है। दूसरी तरफ तैजू भी चोंगिन से मिलने एयरपोर्ट में जाती है। वो बोलता है उसे भी ट्रिप में जाना है। चोंगिन मना करती है, तभी सर्विस वाला तैजू उसे कॉल करता है। वो कॉल नहीं उठाती। तभी ताइजू बोलता है तुम कॉल क्यों नहीं उठा रहे हो। तब चोंगिन उसे फ़ोन देती है खुद देखने के लिए। वो जब उठाता है तब वो सब देख लेता है। चोंगिन उसे सॉरी बोलती है और उसे ट्रिप पे ले जाती है। वो प्लेन में बैठा था लेकिन वो बाहर निकल जाता है।
दूसरी तरफ बैली को एक बुरा सपना आता है। वो फिर वहाँ से जाने के लिए कार लेती है। वो जा ही रही थी तभी रेगिस्तान में तूफान आता है। वो फिर भी नहीं रुकती। दूसरी तरफ हारी और योंगसिक देखते हैं बाइली फिर से एक्टिवेटेड हो गई है। वो लोग उसे बहुत रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन बीच में बैली की गाड़ी रुक जाती है। उसे बचाने के लिए वहाँ सोंगजुन आता है और वो बोलता है ये सब कुछ एक सपना है। बैली ये मानने के लिए तैयार नहीं थी। हारी और योंगसिक उसका डेटा डिलीट करने वाले थे, लेकिन हारी बोलती है हम अगर फिर से बनाएंगे तो सब पहले जैसा नहीं रहेगा। तभी वो स्क्रीन में कुछ देखती है। वहाँ स्क्रीन के उस पार बेली थी। तभी सारा सिस्टम शटडाउन हो रहा था। हारी बोलती है कि बैली कुछ करना चाहती है। तभी अचानक हम देखते हैं बैली एयरपोर्ट में पहुंचती है। वो सबको कॉल करती है। उनमें से ताइजू के पास भी एक कॉल आता है। उसे फिर बाइली की बेटी मिल जाती है। ताइजू बाइजिया से पूछता है तुम आखिर कहाँ जाना चाहती थी? तब वो बोलती है मम्मा के पास, और बोलता है कि उसके मॉम ने उसे यही वेट करने के लिए बोला है। तभी वहाँ उसकी ग्रैंडमा आती है। जब वो लोग जाने ही वाले थे तभी वो जिद करती है मम्मा को कॉल करने के लिए। वो कॉल लगा देती है। बाइली फिर कॉल उठाती है। उसकी बेटी उसे पूछती है आप कहाँ हो? वो बोलती है मैं एयरपोर्ट में ही हूँ, पर वो उसे दिख नहीं रही थी। बाद में बेली उसे सब कुछ सच बता देती है कि वो मर चुकी है। बैली उसकी मॉम को शुक्रिया बोलती है। वो बहुत रोते हैं। दूसरी तरफ चोंगिन हारी को कॉल करती है और सिस्टम डिसकंटिन्यू करने के लिए बोलती है। बाद में वो ताइजू को सब कुछ बता देती है। ताइजू वहाँ से उठ के चला जाता है। चोंगिन को पहले की सारी बातें याद आती है और वो रोने लगती है। ताइजू भी रुकता है और चोंगिन उससे जाके हक करती है। तो आज का मूवी यही ख़त्म होता है। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।